फ्रांस के दो दिवसिये एतिहासिक दौरे खट्म करने के बाद प्यम मोदी यूएई पहुचे आपुदावी एरपोर्ट पर ही प्यम मोदी के ताखत और उनके वैश्विक कत का परिचे दिखा यूएई के प्यम मोदी का प्लेन से उतरती ही गले लगा कर स्वागत किया फ्रांस दौरी के बाद प्यम मोदी का अब यूएई के एरपोर्ट पर भी गर्म जोशी और भव्य स्वागत किया गया दरसल पियम मुदी फ्रांस के एतिहासिक और प्रोडक्टिव दोरा खत्म करने के बाद UAE पहुचे जहां उनके स्वागत के लिए आबुदाभी एरपोर्ट पर क्राउन प्रिंस शेक मौमद बिंजायत मौजूद थे शेक मौमद के सासाथ UAE के अन्य प्रतिनिदी मंडल भी मौजूद रहे मगर सबकी नजरों को आकरशित किया शेक मौमद बिंजायत के स्वागत ने प्यम मौधी की प्लेन से उतरते ही प्रदाहर मंतरी को बड़ी ही गर्म जोशी के साथ शेक मौमद बिंजायत ने गले लगा लिया आप तस्वेरों में देख सकते हैं कि प्लेन से उतर रहे हैं और प्यम मोधी नमस्कार करने के लिए अपने हाथों को उठाते हैं मगद जायद ने उन्हें उससे पहले ही गले से लगा लिया मौमद जायद के इस वहवार के बाद पियमोदी ने भी बहुत गर्म जोशी के साथ उनसे गले मिला और उनकी पीट पर दोस्त की तरह थप थप आया मेरा हाल आप देख सकते हैं कि UAE के प्रतिनेदी मंडल ने पियमोदी को पहले नमसकार किया तब हाथ मिलाया अब यह एक कल्चर सा बन चुका है कि पियमोदी के स्वागत में विदेशी भी हाथ जोड़ते नज़र आते हैं स्वागत के बाद पियमोदी को एरपोर्ट पर गार्ड ओफ ओनर भी दिया गया सिर्फ यहीं नहीं विश्व की सबसे बड़ी बिल्निंग और जिसका लाइट शो पूरे विश्व में प्रसिद है बुर्ज खलीफा इमारत पर पियमोदी के स्वागत के लिए लाइट शो भी किया गया वेलकम मौनरेबल प्राइम मिनिस्टर नरिंडर मोदी और पियमोदी की तस्वीर लाइट शो में देखी गई पियमोदी आबुदाबी के क्राउन प्रिंस शेक खालित बिन मोहमत से बिलिटरल मीटिंग भी करने पहुँचे साथी साथ भारत एवं यूएई के रिष्टे पर भी गहरी बातचीत हुई यूएई और भारत के इस दोरे को जियो पॉलिटिक्स की नजरों से एहम माना जा रहा है क्योंकि मौझूदा वक्त में भारत में कच्छे तेलों की किम्तों में बडूतरी हुई है और ऐसे में ये बातचीत अंतराष्टिय बाजार में भी अपना प्रभाव जरूर डालेगे फिलाल इस वारे वीडियो में इतना ही आपकी क्या राय है इस बारे में जरूर बताए हमें कमिट करके धन्यबाद